हाँ जी बेटा, तो ओवरहेड का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतलब कि आरटीपी में थर्ड क्वेश्चन ओवरहेड के रिगार्डिंग है, इसको आप कवर करते हैं। अ, तो सर इसमें अब स्टोरी ऐसी है कि ये क्वेश्चन भी आपको रिजेम्बलेंस देगा एक पुराने क्वेश्चन की, बट पॉइंट चेंज है। अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। अ, आपसे रिक्वेस्ट ये होगी कि भाई पूरा अच्छे से एंड तक सुने। और एक रिक्वेस्ट और है भाई, भाई जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ प्लीज़ सब्सक्राइब करो, कि बहुत ज़्यादा हमारे पास जो डाटा आता है वो व्यू टाइम का ऐसा आता है कि भाई बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब ही नहीं किया। यार सब्सक्राइब करना चाहिए, कंटेंट वाइज सबसे बढ़िया चैनल है, यूज़फुल अपडेट्स भी आती रहती हैं, चाहे वो स्टडी मटेरियल की हो फिर आरटीपी हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। हैं, चलो काम शुरू करते हैं। तो हमारे पास है जी Question Number 3, देखते हैं क्या कहता है। A manufacturing unit has purchased and installed a new machine at a cost of 2490 to its fleet of 5 existing machine. Fleet मतलब ग्रुप, तो 5 मशीनें पहले, उसमें एक और ऐड कर दी है, तो इसका मतलब कितनी मशीन हो जाएंगी, 6। ऐसी वर्डिंग वाले 2-3 क्वेश्चन और हैं जब हम ओवरहेड की तैयारी करते हैं। यहाँ आपको लग सकता है कि पुराना ही क्वेश्चन होगा, पर ऐसा है नहीं है। The new machine has a estimated life of 12 years and expected to realize 90,000 as scrap value at the end of its working life. और कहते हैं इसमें 90,000 रुपये स्क्रैप आने वाला है at the end of life. तो बंदा यहाँ देख लेता है कि 24,90,000 माइनस 90 डिवाइड बाई 12, यहाँ से मैं यदि एनुअल डेप्शन तो ला सकता हूँ। Yes sir. Other relevant data is as under. Budgeted working hours are 2496 based on 8 hour per day for 312 दिन। 312 इंटू 8 करो तो ये बनता है। वर्किंग डेज थोड़े ज़्यादा ही हैं जिस तरह कि आप देख सकते हैं, तो 312 वर्किंग डेज हैं, 365 डेज हमारे पास टोटल होते हैं। तो इसका मतलब संडे और कुछ थोड़ी बहुत छुट्टियां ही होती होंगी, समझ रहे हैं। The plant maintenance work is carried out on weekend. Weekend तो ऐसे कर रहा है जैसे सैटरडे संडे पूरा ही ऑफ रखता है, पर ऐसा है नहीं है, डाटा देख के तो लगता नहीं है कि 365 में 52 तो संडे लगा लो, तो यहाँ अगर हम हटाते हैं तो 313 दिन बचते हैं। चलो वीकेंड से मतलब संडे ही लेके चलें। The plant maintenance work is carried out on weekends when the production is totally halted. Point ध्यान में रखने वाला है, कहता है जो प्लांट मेंटेनेंस का काम है वो हम वीकेंड को करते हैं, मतलब संडे को करते हैं एक तरह से, जब प्रोडक्शन पूरी तरह से रुकी होती है। अब पॉइंट कैसे सर, हमारे पास जो क्वेश्चन होते हैं ना उनमें एक टोटल आवर्स दिए होते हैं, उन्हीं के अंदर ही कई बार मेंटेनेंस टाइम होता है, और मेंटेनेंस टाइम तो हमेशा ही अनप्रोडक्टिव होता है, उसको तो हमेशा रिड्यूस करके ही कॉस्ट पर आवर निकलती होती है, याद है। अब इस क्वेश्चन में जैसी वर्डिंग अभी तक यूज़ की गई है ये कह रहा है मेंटेनेंस का तो हम संडे को देखते हैं। अब आगे टाइम बता रहा है एस्टिमेटेड मेंटेनेंस आवर 416। अब बेटा इसमें ये मान लेना कि ये इसमें से डिडक्ट होगा, ये बहुत गलत अजम्पशन होगी, क्योंकि वो जो आवर्स हैं 2496 वो वीकेंड के नहीं है, वर्किंग डेज के, समझ रहे कि नहीं? तो एक अच्छा पॉइंट शुरू में बन गया। ड्यूरिंग प्रोडक्शन आवर्स, मतलब कि अब इनके बारे में बोल रहा हूँ, machine setup and change over works are carried out. कहते हैं जो सेटअप और चेंज ओवर है ना वो प्रोडक्शन के दौरान ही होता है। During setup hours no production is done, उस वक्त प्रोडक्शन हॉल्ट कर दी जाती है और 312 घंटे चाहिए होते हैं setup and change over work के लिए, 312 घंटे सर। सर अब नॉर्मली तो हम सेटअप को अनप्रोडक्टिव ही मानते हैं और इस चीज़ को हम रिड्यूस करके ही इफेक्टिव आवर्स निकालते होते हैं। तो पहले हम इतना सोल्यूशन ही समझते हैं कि आवर्स कैसे आएंगे, ताकि और हम ज़्यादा ज़्यादा पढ़ी जाएं कोई फ़ायदा तो है नहीं। ये देखिए सर वर्किंग नोट नंबर 3 सवाल के इफेक्टिव मशीन आवर्स में सबसे पहले उसने कहा जी बजटेड आवर्स जो 2496 थे, 312 दिन इंटू 8, इसमें से सेटअप माइनस किया। अब बाय डिफ़ॉल्ट हमारी आदत होती है कि मेंटेनेंस भी माइनस करना, तो ध्यान रखें ये मेंटेनेंस टाइम 2496 में इंक्लूडेड ही नहीं है, ये अलग से वीकेंड पे किया जाता है मेंटेनेंस। तो 2184 आपके इफेक्टिव आवर्स हैं, ठीक। हल्का सा पॉइंट यहाँ जो आपको बताया गया, बाकी आगे भी इसी तरह के छोटे-छोटे पॉइंट हैं। कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस ठीक है, पूरे साल की दी हुई है। फिर लिखा हुआ machine requires a component to be replaced every week at a cost of 2400। इसमें जो पहले सवाल हैं ऐसे वाले, उनमें भी ऐसे ही कुछ लिख के आता होता है, कंपोनेंट डलेगा या केमिकल सोल्यूशन रिप्लेस होगा, पर उनमें ना एक और ही गेम खेली जाती है। उसमें ऐसे कुछ दिखा दिया जाता है कि, अ, week of 6 days, week of 5 days, फिर वो टोटल डेज से डिवाइड करके आप वीक्स निकालते हैं। कई बार ऐसे सवालों में 54 वीक्स तक भी आ जाते हैं। अभी तक इसमें ऐसा कुछ नहीं बोला कहीं पे भी कि वीक कितने दिन का माने या क्या करें, और अगर कुछ खास नहीं बोला तो वीक तो सर 52 ही होते हैं, इंटू 52 कर लें। There are 3 operators to control the operation of all 6 machine. कहता है 6 ऑपरेटर हैं जो ये 6 मशीनें संभाल, 3 ऑपरेटर हैं सॉरी, जो ये 6 मशीनें संभाल रहे हैं। 6 सर कैसे? सर 5 पहले थी, एक ही आ गई, तो हमारे पास कितनी मशीन्स हैं? 6। आसान पॉइंट है। Each operator is paid 30,000 per month plus 20% fringe benefits facilities वगैरह। तो सर इसमें हम ऐसे करेंगे ना, पहले ऑपरेटर का टोटल वेजेस निकाल लो, चाहे तीन ऑपरेटर का निकाल लो, जो भी बनेगा उसे डिवाइड बाय छः कर दो, क्योंकि हमें तो एक मशीन पे लाना ना, ठीक है। तो अब मैं थोड़े थोड़े पॉइंट आपको दिखाने शुरू करता हूँ कि सोल्यूशन कैसे कर रहा है। इन्होंने क्या किया कि ऑपरेटर की सैलरी पहले इस तरह की, तीन ऑपरेटर इंटू थर्टी थाउजेंड, ये एक महीना हो गया, इंटू बारह, ये हो गया पूरा एक साल। उस पर आ गई जी एफ पी, फ्रिंज बेनिफिट। अब सर ये आपके पास तीन ऑपरेटर का खर्चा है और ये तीन ऑपरेटर आपकी सिक्स मशीन हैंडल कर रहे हैं, तो यहाँ से आप एक मशीन का खर्चा आप बड़े प्यार से निकाल सकते हो। या इन्होंने डेप्रिसिएशन दिखा दी, वो भी ओके है। उसके बाद computation of machine hour rate जो हो रहा है, कई बार इसके साथ जो फेमिलियर क्वेश्चन है पुराने, मैं आपको दिखाई जाऊँ कि ये डिफरेंट है, उनमें वो दो अप्रोच पे आंसर पूछ लेता है इंस्टीट्यूट कि if setup is productive, if setup is unproductive. या हमने सेटअप अनप्रोडक्टिव लेके सिर्फ एक ही अप्रोच से सॉल्व करना है। तो सबसे पहले अगर आप मशीन आवर रेट में देखते हैं तो उसने ऑपरेटर वेजेस या सैलरी सबसे पहले लिखा है। ये टोटल खर्चा है सर जी, डिवाइड बाय छः मशीन, क्योंकि ये तीन ऑपरेटर एक मशीन नहीं छः मशीन संभाल रहे हैं। डिवाइड बाय दिस, ये सर हो रहा है पर आवर करने के लिए, तो पर आवर इतना आ रहा। अब सर उसके बाद और जो एक रूटीन सा पॉइंट है बड़ा ही आसान सा, डिपार्टमेंटल एंड जनरल ओवरहेड, ये भी मैं आपको यहाँ से पहले पढ़ दूँ, फिर इधर ट्रीटमेंट भी हम देख लेते हैं। ये इलेक्ट्रिसिटी वाला पॉइंट अच्छा है, इसको आराम से पढ़ेंगे। Departmental and general overhead allocated to the operation during last year पाँच लाख थे, करंट ईयर में दस परसेंट बढ़ने वाले हैं, मतलब कि साढ़े पाँच लाख हो जाएंगे। तो ये जो डिपार्टमेंटल एंड जनरल ओवरहेड्स है ना, ये बेटा allocated to operation last year, ये इस मशीन के नहीं थे लास्ट ईयर, पूरी मतलब कि हमारा जो कह लो वर्कशॉप है उसके थे। ये मश, इस मशीन के तो हो भी नहीं सकते क्योंकि ये मशीन तो पिछले साल खरीदी ही नहीं गई, ये तो अभी आई है। तो सर पिछले साल आपके यहाँ कितनी मशीनें होती थी? सर पाँच। तो ये पूरे पांच मशीन्स का जो सेटअप था ओदे थे। अब करंट ईयर में ये बढ़ने वाले हैं दस परसेंट, तो ये इतने हो जाएंगे। आज मशीनें कितनी? सर छः। सर इसमें ये ना माने कि ये दस परसेंट ये नई मशीन के कारण बढ़ गया है, ये कोई वेरिएबल कॉस्ट थोड़ा ना परफेक्टली कि ये आया तो ये मशीन के कारण बढ़ गया। ये तो डिपार्टमेंटल एंड जनरल ओवरहेड में आपके वर्क सेंटर का शेयर है। सर फिर इसे पर मशीन कैसे करें? सर जब तक कुछ खास ना बताया हो बराबर मान लो डिवाइड बाय सिक्स मशीन्स, यही हो रहा होगा। चेक करते हैं सर। देखिए sir, divide by six machine divide by hours, amount per annum में इन्होंने पता नहीं पूरे पूरे चक्के लिखे हुए हैं कि जैसे छः मशीनों का ही टोटल देना। पर एनम भी अगर देते तो इन रिस्पेक्ट ऑफ this machine देते ज़्यादा अच्छा लगता। ठीक है जी, कैलकुलेशन वगैरह आप चेक कर सकते हैं कि फाइव फिफ्टी 550 जो है वो आपका टोटल है, डिवाइड बाय छः, then divide by 2184, ये आता है 41.97। इसको सीधा आप 2184 से डिवाइड करेंगे तो बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहे होंगे, ध्यान से। अब मशीन एक्सपेंस की लिस्ट बना दी, डेप्रिसिएशन मशीन कॉस्ट ही मानी है इन्होंने, ऑल्टरनेट अजम्पशंस हो सकती होती हैं, पता ही है आपको। पर एनम डेप्रिसिएशन को पर आवर कर दिया। Then उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी वाला पॉइंट आप देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा बना हुआ लग रहा है कि सर ये कैसे है। सर बात करते हैं, पहले इस बात को निपटा लेते हैं जो पड़ी हुई है। मशीन मेंटेनेंस कॉस्ट ये दी हुई थी सर 2,40,000 रुपये पर एनम। सिंपल बिल्कुल 2,40,000 उठाया, उसको पर आवर कर दिया। अब जो इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा है उसमें पॉइंट अच्छा है, तो वहाँ चलते हैं, पढ़ते हैं जी क्या लिखता है। देखो जी, कहानी इस तरह की बनी है कि during production hours including setup hours machine consume 60 unit per hour. अच्छा, सेटअप में भी पावर यूज हो रही है, इस क्वेश्चन में ऐसे दिखाया। कई बार आपको याद होगा कि ऐसे दिखाया जाता है कि सेटअप में मेंटेनेंस में पावर यूज नहीं होगी, याद है ना? दोबारा पढ़ लो। During production hour including setup machine consume 60 unit per hour. फिर कहता है during maintenance the machine consume only 10 unit, और rate of electricity per unit है छः रुपये। अच्छा जी, तो सेटअप आवर्स में भी पावर लगेगी, ये 60 यूनिट होगी। अब सर सेटअप आवर्स कहाँ पे हैं? सर सेटअप आवर्स इसी के अंदर हैं, याद है आपको? तो पहले तो इतने को ही निपटाएँ। हाँ जी सर, इतने को निपटाओ पहले। ये ड्यूरिंग वर्किंग आवर्स, ये देखो सेटअप इसी के अंदर इंटू 60, ये यूनिट आ गई, ये रेट पर यूनिट, ये आपका बिजली का खर्चा आ गया। फिर उसको आपने डिवाइड कर देना ताकि वो पर आवर हो जाए। ये 2184 आवर से ही डिवाइड होंगे सारे खर्चे एवरेज होने के लिए, तो इतना आ जाएगा। अब सर मेंटेनेंस टाइम में भी पावर लगती है, ऐसा भी बोला गया। हाँ जी सर, बिल्कुल बोला गया। उसने लिखा हुआ है कि भाई, अ, जो आपका मेंटेनेंस टाइम है वो 416 घंटे है यहाँ पे, ये वीकेंड पे जो मेंटेनेंस होती है। पावर कहाँ लिखा है कि लगती है इसमें, लिखा हुआ sir during maintenance machine consume 10 units per hour, 10 units per hour. तो ये रहा maintenance into 10 unit into 6, तो 416 इंटू 10 इंटू 6, तो 24960 आ गया। और फिर 2184 से डिवाइड कर दिया तो 11.4285 ऐसा आता, 43 लिख दिया। अब रह गया वो कंपोनेंट सर। सर कंपोनेंट कौन सा सर याद दिया हुआ है यार, 2400 कॉस्ट करेगा हर बार जब भी रिप्लेस होगा, तो 52 वीक्स के हिसाब से यहाँ लिख दिया।
तो भाई एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ divide by two one eight four, fifty seven point one four. तो सर डिफरेंट या अच्छे पॉइंट क्या थे? सर डिफरेंट या अच्छे पॉइंट मैं आपको समरी कर देता हूँ सारा। सर क्वेश्चन रिजेम्बलेंस करता है पुराने क्वेश्चन से, पर वैसा हुआ नहीं। पुराना क्वेश्चन जो इस टाइप का होता है उसमें टू फोर नाइन सिक्स में दो तरह की चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, रिपेयर मेंटेनेंस टाइम भी और सेटअप टाइम भी। तो स्टूडेंट को एक आदत पड़ी होती है कि मैं दोनों माइनस करूँगा। इसमें सबसे पहले उसने बताया कि जो मेंटेनेंस वर्क है वो हम वीकेंड पे करते हैं। वीकेंड इनका प्रॉबेबली मीन्स है संडे, क्योंकि हमने कैलकुलेशन सारी बिठाई, तो उस वजह से जो मेंटेनेंस में टाइम लगेगा वो टू फोर नाइन सिक्स से एक्स्ट्रा। देन उसने बताया कि जो हमारा सेटअप वगैरह है वो इस प्रोडक्शन टाइम में ही है, वो हमने नॉर्मल वे में एक्सक्लूड किया। सर बाकी जो ये कंपोनेंट रिप्लेसमेंट एवरी वीक है, इसके साथ जो मैचिंग सम्स हैं उनमें ना वीक का मतलब कुछ और हो जाता है कि छः दिनों को हफ्ता मानो, पाँच दिनों को मानो, तो उससे फिर नंबर ऑफ वीक्स अजीब आते हैं। इसमें नॉर्मल रहा। ऑपरेटर वाला पॉइंट सेम है, उस सारे क्वेश्चनों में ऐसे ही हुआ हुआ है। फिर इन्होंने बिजली में भी काफ़ी घुमाया आपको, इलेक्ट्रिसिटी में, क्योंकि जो, जो इसके मान लो दिख देखते हैं जैसे सिमिलर दिखने जैसे सवाल है, उनमें लिखा जाता है कि सेटअप और मेंटेनेंस में पावर यूज़ नहीं होगी। यहाँ पे इन्होंने सेटअप और मेंटेनेंस में भी पावर यूज़ कराई। हम अपने क्लासेस में बात बहुत बार डिस्कस भी करते थे कि जो बड़े-बड़े प्लेयर हुए हैं जिन्होंने डाउट्स पूछे, तो उन्होंने कई बार ये पॉइंट रखा था कि सर जो ये सेटअप होता है और मेंटेनेंस टाइम भी होता है, इसमें भी बिजली तो यूज़ होती है। कि आजकल अगर आपने मशीनों को ठीक भी करना है, <coughs> उनकी सर्विसिंग भी करनी है, even in that case you need the power. तो इंस्टीट्यूट ने शायद उनकी सुन ली है और ये पॉइंट बिल्कुल दे दिया है कि जो सेटअप आवर्स हैं और मेंटेनेंस टाइम है उसमें भी पावर यूज़ हो रही है, तो उसको टैकल कैसे करा गया सर? उसमें इन्होंने तो बहुत डिटेल में ही सॉल्व किया है, मतलब इन्होंने कोई शॉर्टकट नहीं मारा, आपको साफ दिखा दिया कि ये देखो जी, ये वर्किंग आवर्स की पावर जिसमें सेटअप है, ये मेंटेनेंस की पावर, बाकी आप ये दोनों क्लब करके इकट्ठे भी डिवाइड कर सकते थे। याद रखें कि जेड़ा ये आंसर है वो यही मान के कि सेटअप टाइम इज़ अनप्रोडक्टिव, जो कि नॉर्मल बात है, इसलिए डिवाइड बाद में हर खर्चे ने टू वन एट फोर से ही होना है। यहाँ थोड़ी प्रेजेंटेशन वाइज थोड़ा देखना चाहिए कि ये आप पूरे कॉस्ट सेंटर का लिख रहे हैं, यहाँ पर आर फिर इस मशीन का है, यहाँ पे भी आपको अमाउंट्स अगर लिखने हैं तो बेटर विल बी कि अगर आप इसी मशीन के लिखते। देख रहे हैं ना अब, जैसे ऑपरेटर सैलरी टोटल लिखने का क्या मतलब बनता है भाई, ये तो छः ऑपरेटर का लिख, अच्छा तीन ऑपरेटर का लिख दिया, छः मशीन्स का, तो ये जो कैलकुलेशन आ रही थी इससे, ये यहाँ लिखी जाती तो ज़्यादा अच्छा होता। चलो ऐसी छोटी छोटी चेंजेस जो है वो अपने आप भी करने पड़ते हैं, तो ये नॉर्मल है। तो ये अच्छा सवाल है, अच्छी तरह करके जाएं। जो ये पावर वाला पॉइंट है उसमें मेरे को थोड़ी पावर दिख रही है, तो अच्छी तरह करें। ओके जी बेटा।